कि नवस्कार दोस्तों कि जिसा कि आप लोग को पता ही होगा कि बीपेसी ने अपना जो 67 पीटी का जो डेट जो दिया है वो लास्ट अगस्त के महने में दिया है उसी को ध्यान में रखते हुए 21 जून से 21 जून से मैं 67 बीपेसी होंबर्ग श्रीज शुरू किया हूं और यह साथ दिन का लगों श्रीज चलेगा 21 जून को जब मैं शुरू कर रहा था तो एक मैं जो मेरा जो साइंस का जो वीडियो आता है जिसमें जिसमें मैं इस चीज का इनिपोर्मेशन देया था कि होंबर्ग फिरीज जो है चल रहा है मेरा लेकिन कई फारे को डॉट था कि सर कै इसे क्या हो रहा है मैं आज एक वीडियो ही बना कि सब चीज को कर दिया जा और दो दिन का जो टेस्ट जो हुआ है चुका है 21 22 हो चुका है तो आज जो है ना मैं दो दिन का जो जो मैं कॉस्टन दिया था उसका भी इसमें डिसकॉस करूंगा पहले इसमेंसिज आप लोग अच्छे इसका इंफॉर्मेशन सुन जाख रिसमें होता क्या देखिए यह मेरा साथ दिन का प्रोगराम है पहली बात ठीक नहीं जो कि और यह साथ दिन में क्या होगा कि मतलब कि इसे कभी मैं हिस्टी का सेक्शन सुरू कि आउं इसमें हिस्टी में एंसेंट मेडियाबल तो प्रोडन चलेगा इसमें देखिये मैं एंसेंट में पांच दिन का टॉपिक बादिन लिया आउंटी देखिए डेफ दिन में क्या था करना आपको कि शोर्स ऑफ एंसेंट इस्टी अचे से पढ़ना था मतलब की आपको प्राचिन इतिहास के फुरोग भी पढ़ना था सिंधु घाटी या हरपा सवता पढ़ना था इसको पढ़ना था जब आपको जनवरी 21 का करेंट फेस्ट भी पढ़ना था इसलिए में जनवरी 21 के महिने का पढ़ना था फिर देखें क्या दिया था क्या दिया हूं कि बहुत धर्ण फिर मगत समरा जुसारा जितना भी हरियक बंसे शिशुनाग बंसे नंद बंसे पुड़ा एटुजेड और मार्ज एकिस का करेंडर फेस्ट फिर देखें डेव फोर्ड में आपको चोविस तारीक का था यह यह यहां यामन याकरवन इंडोग्रीक जितने भी सब्सान पलभ फिर गुपतकाल और गुपततर काल जितने हार्षबरधन का इसाव समय देखना था यह चार दिन में मैं क्या कुछिस किया आइफार एक मैं फिदूल बनाया था यह बनाया हूं कि पूड़ा आपका एंसे जो है ने चार दिन में अच्छे सेवार कवर हो जाए और जो पासम सब्सक्राइब करूंगा उसमें चार दिन समय देंगे फिर पॉलिटी में फिर साइंस में फिर एकोनोमिक्स में इसे करके फिर मैथ में ऐसे करके लगातार जो है डे मतक्षिडूल आता रहेगा और यह मेरा कोशिस यह होगा कि अगले साथ दिन आपका हर एक टॉपिक मिनि पॉलिटी का फिर साइंस का पिर जोगड़ाफी का सारा इजितने भी टॉपिक में आता है सब कम सकम तीन बार आपका हर एक सब्सक्राइब मिनिम्म तीन वारी साथ दिन में साथ दिन में और भी आते रहेगा वंतलब इतमें पांतिन का दिया हूं यह से पांतिन खतांगा पर दो जाओं और उसमें आपको पूड़ा पूरा पीटी का तीन वार मिटमर भाइज जाएगा हो जाएगा और देखेंगा जो एंसेंट के लिए दिया तहीं आई पर लिए तो कि अगर तो एगर क्लाफ 11 का एंशाटी है और पर लिजे में तो कोई भी तीनों में से एक पर सकते हैं अगर घटना चक्र है तो उसको पर लेजे घटना चाहिए उसके टॉपिक को परना है और फिजा तो मेरा पीडिया भी मैं देखिए मेरा एंसेंट हिस्टी का पूरा अच्छे से ह इस इंपोर्टेंट जो को फन इंग्जाम में कई वार पूछा या पूछने वहीं दिया हुआ और वीडियो आप देख सकते हैं इतना आपको मैं बुक्स या सोर्स बताया था इस टॉपिक को करने करिए और करेंट मैं आपको या तो इस पीडिया लेना है या तो इदिश् कर दो था जिसमें कि कई फार लोगों ने पार्टिसिपेट भी किया ठीक नहीं और लोग मतलब किसी से कर भी रहे हैं देखिए करें मतलब यह कि दिखिए जो मैं जो हमबर्ग फ्रिज दे रहा हूं जरू नहीं कि आप मेरे एकॉर्डिंग ही चलिए आपका अपना भी आप इसमें जूर सकते हैं मेरी बात को मानना ही मानना हमको लगा कि नहीं आगले शाट दिन में यह चीजा होनी चाहिए और चुकि कई फारे हमको लगवा दो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हम लोग जो आप बोलेंगे वही करें ठीक है एक ऐसा हम दिन में आपका पूर कर देता है कि अब देखेश को बता दी आपता देखेश को और क्या कि इसको में किस तारी को गुरूप में पुरा इस तारी में क्या हुआ थे और मैं रात में आठ वूजे मैं इसी टौपिक उन्सकी पंध्र है क्यों दिया पूरे टॉपिक और करेंट का भी मैं दस को फन दिया इस हिस्ट्री का लो पांस टॉपिक पांस जो करेंट दिया मैं जनवर दों 21 का पंदरे कफन मैं अपने हैंड लिखके अपने ट्रिग्राम पे शेर किया और वहां बच्चे न क्या दिया आंफर दिया तो देखिए आंसर जो दिया तो उसको मैं मतलब आंफर का रिप्लाइन लेता हूं क्यों को जर्लान उम्यूट है तो आपको सिर्ट करना है पीडिया पहला का एक है दूफरा कुछ भी है ऐसे एक दो तीर पंदरें तक आप दे लिजिए फिर मैं उसका आंसर की ग्रूप में ही शेर करें आप उससे मिला लिजिए और बाकी मैं हर एक आंफर का एक्स्ट्राइश्मान भी करूंगा यूटूब पे उसको आप देख सकते हैं त और बाकी मैं नेक्स दिन कोशिश करूंगा जितना भी टॉप यूटूब पर कर दो कर दो आज हम वही करेंगे देफर्स्ट यूटूब पर पूछे हैं उसका अच्छे से क्या करेंगे एक्सट्राइश्मान करेंगे यह हमको लगता है आप लोग समझ गए होंगे और जो नए स्टुडेंट है वह सिंपल क्या करेंगे मैं नीचे यहां टिग्राम का लिंक दिया गया है उस टिग्राम लिंक पर जोइन कर लेंगे वहां यह सारा चीज़ां चलता है जो जो चीज़ां आईगी में सब वहां फूचना देता हूं और किसी को कोई दिक्कत होती है मैं दिक्सक्ति नमर एकशन फाइब नारत इस पर हम को कॉल कर सकते हैं और मेंस का भी प्रोगाम चल रहा है मैंन और इसमने प्रोगांट को लेके जोड़ना है मैंस में पर और सकते हैं बाकि पी अब अनिया नियुक्त बेस्ट आएगा और हैं इसको तो और विश्यक्त आएग सब्सक्राइब कमी होता है तो सब कुछ आएगा लेकि अभी ततकाल में चला है इसमें आप लोग किजिए जुड़िये हम डे फर्स्ट में जो कुर्षन दिये थे उसको देख लेते हैं एक और बोलना चाहूंगा जिसे माले जो लेट हो गए माले की जिनका डे फर्स्ट डे स सब्सक्राइब करना है और रात में जब आर्ट में टेस्ट होगा तो उसमें पाटिस्वेट करना है और इसका मैं आंसर की दो उसको मिला लेना और फिर मैं यूट्यूब पर एक्सक्राइब क्या करना सुन लेना यह देखिए डे फर्स्ट का यह को संथा यह मैं लिख दिया हूं डे फर्स्ट फर्स्ट प्राचिन थे अप्रवर्द का टॉपिक था रपा था पसान यूग था और जैन्वर 21 का करेंड था ठीक अब देखिए यहां पहला कोफन में दिया था भारत में मानव का प्रफम सा एक ऑप्षर के डिया हूं यहां पहारी नियुगणी नियुगरि पहारि के साउथ में तो कहां पर पता होगा कि जहां पे पच्छमी ज़ाट यौर्षव कहां आप देख्य कहां दियुका ह users आ पहारी बोलते हैं आप इसे पर यह मताओ कि अब आपको पहारी नदी कहां पहारी निकलती है अरब सागर में गिरती है आपको पता होना चाहिए इन दी कहां इस घाटी में बहती है तो आप यह भी इसको कर सकते हैं अब परिये तक पीटी और अच्छा होगा दुफ्रा कोफन के खाद्यानों की किसी सरपथम कहां हुई थी आपको पता है कहां नभ पासान काल में हुआ था आप देखिए नभ पासान काल जो है इसमें आप देखिए कि इसमें और भी कुछ जो है आप जो सकते हैं पहली बार पहला फसल गेहुं और जो ही ओगाया था इंडिया में पहली बार कोल लिए यूपी में चाय की क्या हुआ फर चावल की क्या हुआ था साक्स मिला एसे अगर का जो लिए गा तो कई फारी कफन आपको बन जाएंगा ठीक ना पर देखिए आपको पता है इसमें कौन सान फ़ भाग में घटा हुआ हम जान फोट लुट थे मैं प्रोफ़र सागर में घड जिय कर दो है तो गहां था गाता है अब कंटक वाइफ निकलता है अरब सागर में गिरती है बहती है में पहला फफल के हो गया मिलता है दुलाबिया गुजरात में है लुडी नरी पर है यहां तीन भाग में बटा हुआ है यहां खेल का क्या है मैदान भी है इसे करके आपने चीज़ों को लिख भी सकते हैं एक नोर्स बना सकते हैं कि देखें पीटी में इस तरक चीज़ां मुण्डो को पुछ चुगा है और आपको पता है कि रिगवे अगया मंदल से संब्दित है अब दस मंदल होते है तो आपको पता है कि तिफ्रा मंदल गयातरी मन से संब्दित है सब्सक्राइब कर सकते हैं आपका पीटी क्या होगा बहतर हो जागा पुरान के संख्या किसके अनुफार अठारा है यह एक दर्फन था वड़ा पुरान में लिखा हुआ है पुरान है पुरान है कितनी तो अठारा के ऑफसे पुरान है उसी मतस्त पुरान में उसी मतस्त पुरान में आपको विश्नु के दस अव्तार का क्या है बुद्ध है और 10 मों क्या है कल कि रिखा है किस सम्भंदीथ है यहां को इसमें और अपफन था ही नहीं नहीं दिताथ इसे क्या होगा कोई यह फोकस करें तो खारवाल का हाथई और उडिसा में था इधियांario और जो खारवेल के जाफक थे जैन धर्म को मानते थे उसका पहला हो जागा दूफरीश्टी से चदाव देखिए भीसी भीपोर क्रैस्ट थिकना प्रिखे त्री पिट्रों के भासा क्या है आपको पता है कि महात्मा बूद के मरने के बाद तीन पिटक लिखा गिया तीन आपको देखिए पहला पिटक बिने पिटक है तो अब बिने पिटक में क्या है महात्मा बूद का और विधम पिटक में क्या है दर्फन है ऐसे आप करके लिख सकते हैं अगर अगर मेरे अगर मेरे आपको बहुत फैया होगा है तो आपको पूरा पिटक में लगवा कोई कफन नहीं चूटेगा एक सो पचास अब एक सो दस प्लस करने के लाइक रही है इसलिए शाट दिन तक मेरे साथ चलिए और देखिए आपको बहुत फैयदा होगा आपको पुझा निमने किसे कौन सा आरणक नहीं है आपको पता है कि लिखा गया ता यह जंगलों रहने वाले लोगों के लिखा गया था और इसमें अपको अपनिफ्द है इसमें कोई भी आड़न के आप ठीकना नहीं प्रिखन है भाड़ात परब का आईजन किस मंत्र दर होता है यह होता है कि सब्सक्राइब बनाने की गोफना किस देफने की है आपको पता है कि आप यह देख सकते हैं भारत यूनों की परिफात का और सब्सक्राइब बना है और इंडिया दो साल तक कि रिष्ट में और भी चार देश बना है नौर्वेय है मैक्सिको सब्सक्राइब को है और कौन है कि अच्छा त्यार होगा कि देखिए फिर यह को संदिया था में कल दिया था कि अबेदिक काल महाजन पर बहुत धर्व और फर्विदर 21 का पूड़ा करेंट अपर इसमें किया था अनेकांत बाद सिद्धान किसका अपको पता है और शियाद समाधी मरन किस दर्फन से संबंधित है आपको जैन धर्म संबंधित हो गया ठीक नहीं किसमें आपको पता हुआ कि असमक की राजधानी बिरात नगर नहीं थी असमक की राजधानी पर देखें यह था पोटली कहां था पोटली और असमक ही एक मात ऐसा महाजनपत था जो कहां था दक्षिन में था विए किफ नदी पर था गदाबरी नदी के किनारे था यह इसे लिंक करके पढ़िए असमक नदी अपफन से ही कफन बनेगा अप फन भी एक खुद एक पफ अधिमत यह सही है और यह किस शिर्ट में था चीदि था बुंदेल खंड उतर परदेश में था यह कहां बिहार का हो गया और यह आपका क्या है यह गलत है बाकी दोनों क्या है सही तो कौन सही नहीं है इसका यह हो जाएगा पहला हो जागा ठीक एक इसे कर सकते हैं दोहां जैन धर्म के 23rd 23rd कोन थे कोफ़न कई बार पूछता है कि देखिए 23rd तिन थन करक कोन के पार्फनात को है अच्छे को जो है नहोंने चार च्छाएं दिया था कि हिंसा ना करो सत बोलो चोड़ी ना करो और संपत्ति ना रखो बाद में महाबीर जी आय तो उन्होंने इसमें लाइन जोड़ दिया तब पांच हो गया तो इसे कर सकते हैं पहला तो यह सब देव आपको पता ही होगा फिर चुविस में कौन थे खुद महावीर थे बाइस में कौन थे अरीस्ट नेमी थे इसे करके कुछ-कुछ नम्मरिंग याद कर ले कुछ पता ही कि आपको फन पूश लेगा इसका क्या करते हैं इसेंट हिस्ट्री का उसमें आपको मैं काफी अच्छे से बताया हूं नौट्स में कि कौन-कौन से महावाजनपत की कितनी-कितनी राजधानियां है और कहां-कहां है तो जिनको नौट्स मिला होगा उनको पता होगा कि जैसे कि आपका जो यह ज दहां नाम था चमपा कौशल की दूरा राजधानी था उसका एक नाम था फ़्रावस्ती एक का नाम था शाकेत या उत्थ्या जो अतर प्रदेस में थीखना तो कोरु जो है कुरु का इंद पर्स जिसको दिली दिली में था आश्मत का तो ही हो गया पोटली जो दक्षिन मे तिन की दो राजदानी ती त्यसव दियाल के उत्तरबेदि काल में निस्क और सतनाम था नियूंद्रा था या उपिस्ट इसका है इतना इंपोर्टन को साने लिए पेपर लेश करने बाला भारत का पहला राज कुछ तक कि यूपी ने यूपी ने यह कर दिया था यूपी ने बाइस में किया था तो इसका उत्र पर देफ हो जागा सहतूत बांध किस नदी पर यह आपको पता है मैदान नदी पर है कि इस प और यह मनाता है किसका रहता है यह आपका क्या था ऐसे करके देखिए जब आप बाकी अगर इसी में अपने लिए पर कर सकते हैं और गठन कब हुआ किस अधिनिया में क्या-क्या होता है फिर अभी बरतमान में गवर्णर को इसको सब टॉपिक क्या कार है सबकुष में बताना संभब सबकुष को कि अपने अपने बैंक इसमें है इसका सकते हैं इसका सबकुष में निती आयो में और आप बना पैद्रम बना अभ इसको पाधियक्स कार। नहीं होगा तो यह था मेरा अभी आज का डे थर चल रहा है जिनको जुड़ना है वह हमारे इस से जूर सकते हैं और अगले साथ दिन में आप अपने पीटी का अच्छी सत्यारी कर सकते हैं हमारे गाइलाइन में देखिए जरूरी नहीं कि आप मेरा ही नियम फॉलो कि आप ज सब्सक्राइब करेंगे तो आपका समस्या क्या हो जागा और लेकिन लिंक कर नीचे दिया गया उसमें आप जूर लिजिए और बाकी पढ़ाई रखिए थेंक्यू